नमस्कार दोस्तों, ASB NEWS INDIA के डिजिटल पैनल आपके अपने फेसबुक page, YouTube channel amrish baliyan पर आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। sisauli में आज पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती पर युवा संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया और इसके मुख्य सूत्रधार रहे युवा किसान नेता चौधरी Gaurav Tikait. गौरव जी, आज युवा संवाद कार्यक्रम के माध्यम से किन किन मुद्दों को आवाज देने की कोशिश की गई?
देखो, आज प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की 120वीं जयंती थी और ये रहा कि युवा कहीं ना कहीं चौधरी साहब को कहीं ना कहीं भूलते जा रहे थे। सबसे पहली तो बातचीत ये रही कि भाई चौधरी चरण सिंह अगर किसान की फर्द में नाम दर्ज है किसान का तो वो चौधरी चरण सिंह की वजह है। तो उस विचारधारा को नहीं भूलना चाहिए। और आज वही उसी पे रखा युवाओं ने। अब से लगभग दो महीने पहले जब इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी, एक कार्य योजना बैठक भी की थी, उसमें यह था कि भाई एक, एक मंथन के नाम से, युवा भारत के भविष्य पर महामंथन के नाम से कार्यक्रम हो और वो sisauli में हो। sisauli का दूर तक मैसेज जाता है और बहुत लोग, बहुत युवाओं ने अपनी बात कही। 2014 में जो उनसे यही युवा ही तो थे जो सरकार को लेकर आए थे। आज अपने आप को ठगा हुआ महसूस युवा कर रहा, भाई नौकरी कहीं नहीं रह रही। अग्निवीर योजना को आपने जोर जबरदस्ती और ये कह के करवा दिया तीनों सेना के प्रमुख को आगे करके कि भाई अगर कोई विरोध करेगा तो वो नौकरी तो जाएगा। क्या हालात देश की होगी। तो इन सारी चीजों पर मंथन करा। हमारी जोत छोटी होती जा रही, किसानी खेती वो घाटे का सौदा बनती जा रही। इन सारी विषयों पर चर्चा करी। बहुत सारे विषय, बहुत लोग ऐसे हैं जो नौकरी को छोड़ छोड़ के खेती को में आ रहे और बढ़िया मुनाफा कमा रहे, आज उनके भी विचार सुने। तो बच्चों ने अपने कार्यक्रम से चौधरी साहब को, चौधरी चरण सिंह को, टिकैत साहब को, उन सबको लोगों को याद किया। तो आगे भी इस तरह के कार्यक्रम होते रहेंगे।
अच्छा, आ, जो इस युवा संवाद कार्यक्रम के माध्यम से प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन भी दिया गया, उसके जरिए क्या-क्या मुद्दे उठाए गए?
देखो, एक तो युवा आयोग का गठन हो, युवा आयोग में, अ, के साथ साथ खेती में भी एक ऐसा बना कि भाई जिसमें परीक्षण युवा किसानों को मिले। और भाई खेल में जैसे आप यहीं लगाओगे क्षेत्र में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बढ़िया विदेशों में इंटरनेशनल नेशनल लेवल पर मेडल जीत कर रहे हैं, उनको कोई प्रोत्साहन ही नहीं है। तो खेल की भी एक पॉलिसी बने। तो इन सब चीज़ों को लेकर ज्ञापन प्रधानमंत्री को दे रहे युवा सभी लोग और ये बता रहे कि भाई यही हमारी समस्या है, इनको समाधान करें। अपनी जो समस्याओं का ध्यान है वो आकर्षित कराने की आज के माध्यम से, आज के कार्यक्रम के माध्यम से कोशिश करी युवाओं ने। भाई
अच्छा, आप गाजीपुर बॉर्डर पर भी जो kisanandolan चला उसमें भी आपकी बड़ी भूमिका रही, तो आने वाले टाइम में क्या kisanandolan आंदोलन में भी युवाओं की और महिलाओं की भूमिका बढ़ाने के लिए आप भारतीय किसान यूनियन किसी कोई रणनीति बना रही है?
देखो, ये भाई जब ये तीन कृषि कानून लागू हुए थे, सरकार ने कहा था कि रिफॉर्म है और ये खेती में बहुत बदलाव करेंगे। बदलाव करते हुए सिर्फ व्यापारियों के फायदे के लिए थे, बाजारवाद पूंजीवाद को बढ़ावा देने के लिए थे। तो ये सब युवा समझे, युवाओं ने भी बहुत भागीदारी इस आंदोलन में की और कहा कि भाई आप ये कानून गलत लेकर आए, इनको जो है आपको वापसी लेना पड़ेगा। सरकारों ने जो है आंदोलन तेरह महीने तक खींचा, साढ़े सात सौ के करीब किसान शहीद हुए। बार बार देश का किसान नौजवान कहता रहा कि ये कानून गलत हैं, लेकिन सरकार ने उन पर तरह तरह के आरोप लगाए, भाई देशद्रोही है, ये तो खालिस्तान पाकिस्तान पता नहीं क्या क्या बातचीत की। तो इससे एक सरकार के प्रति जो रुख था युवाओं का वो बहुत खिन्न है और स, ये सम, इसको समझना चाहिए सरकार को कि ये युवा हैं जो प्रधानमंत्री मोदी कहते थे कि भाई मुझे बड़ा गर्व है कि मेरे देश की आबादी पैंसठ फीसदी जो आबादी है वो पैंतीस साल से कम की है, यानी कि पैंसठ फीसदी जो है मेरा नौजवान है। आज वो नौजवान क्यों परेशान है, आज वो नौजवान क्यों वो भ्रमित है? तो इन सारी चीज़ों को लेके आज का मंथन हुआ। बहुत अच्छा कार्यक्रम युवाओं ने किया, बच्चों ने किया, सभी विद्यालय प्रबंधक अभिभावक जो टीचर्स हैं उन्होंने किया। तो एक मैसेज दिया कि भाई जो विचारधारा चौधरी चरण सिंह की है वो विचारधारा जीवित रहेगी, मजबूती के साथ में उस विचारधारा को जिंदा रह के और काम करेंगे युवा जो है।
आज इसी युवा संवाद के मंच से चौधरी rakesh tikait ने ऐलान किया कि युवाओं को ट्रेनिंग दी जाएगी, हर प्रकार से उन्हें तैयार किया जाएगा, तो वो ट्रेनिंग क्या आंदोलन से जुड़ी हुई हो जाएगी?
नहीं, बिल्कुल आंदोलन भाई युवा करेंगे अगर वो उनका मांगे जो है, उनके हक है जो है, उनको अगर नहीं मानती सरकार तो आंदोलन तो होंगे ही। एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य देश का दुर्भाग्य है अमरीश भाई कि आज देश का किसान आज उसी स्थिति में खड़ा न्यूनतम की मांग कर रहा। मांग आनी चाहिए थी मूल्य सूचकांक से, जिस तेजी में और वस्तुओं के रेट बढ़े किसान की फसलों के भी रेट बढ़ने चाहिए थे। नौजवान भी अपनी जमीन में ही रोजगार तलाशना करना पड़ता, जो प्लान गांवों से हो रहा वो शहरों की तरफ जा रहा प्लान करके, वो रुकता। मूल्य सूचकांक से किसानों को जोड़े, जो फसलों के रेट जो तय हों, जो अनुपात में दूसरी चीजें बढ़ रही उसी के अनुपात में ये फसलें तय हों इसकी भी।
जिस तरीके से आज युवा संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया, इसी तरह के कुछ और सकारात्मक कदम भारतीय किसान यूनियन और या आप उठाने जा रहे हैं भविष्य?
ये बहुत अच्छी पहल आज की रही और मैं तो धन्यवाद सभी युवाओं को कहूँगा। और उन्होंने फिर कोशिश करी, कहा, कहा भी है कि इनको हम जनपद स्तर तक, ब्लॉक स्तर तक, गांव स्तर तक इस, इस तरह के युवा संवाद करेंगे। बहुत लोग इस कार्यक्रम में आ रहे थे, सभी लोगों ने यही कहा कि जी हम, बहुत लोग तारीख भी लेकर गए कि जी हम इस तारीख को अपना यहाँ से युवा संवाद करेंगे और जो शुरुआत हुई सकारात्मक ही रहेगी भाई।
जैसे पिछले महीने की जो मासिक पंचायत थी महिलाओं को समर्पित रही, तो महिलाओं और युवाओं को हर तरीके से जागरूक करने के लिए अभियान चलाया जाएगा भारतीय किसान यूनियन।
बिल्कुल बिल्कुल, हर बिल्कुल चलेगा और यही चलेगा, काम चलेगा। जिस तरह का जिस तरीके से सरकार हठधर्मी सी कर रही है, जिस तरीके से सरकार एक बांट के एक भावनाओं को भड़का के भाई हिंदू मुसलमान एक चीज रट ली, कहाँ तो रोज नौजवान जाएगा। जब आप गांवों की हालात देखोगे तो विकट हालात हैं। ये कोई वैसे स्टंट नहीं है कि ये पब्लिसिटी के स्टंट हैं वो हैं, ये अपने आप नौजवान ये किसी को बुलाए हुए नहीं आए कि भाई आप उनको बसें भेज रखी हो कर रखी। ये सब नौजवान जो आज आए हजारों की संख्या में आए, तो वे आज त्रस्त है कि कोई हमारी बात कहेगा, बहुत कोई बात करेगा। और धन्यवाद पूरे भारतीय किसान यूनियन की युवा टीम का, पूरे भारत संगठन का, उन्होंने महिलाओं के युवाओं के बारे में सोचा, तो उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।
युवाओं में जो नशा नशाखोरी की प्रवृत्ति बढ़ रही है, उसकी रोकथाम के लिए संगठन की तरफ से क्या किस दिशा में प्रयास किया जाए?
बिल्कुल, ये जो है प्रयास होते रहने चाहिए। आज भी ये प्रस्ताव पास हुआ कि जो नशाखोरी है ये अभिशाप है, और ख़ास तौर पे इस युवा पीढ़ी के लिए। भाई चौधरी चरण सिंह की भी यही विचारधारा थी कि भाई हमारे राष्ट्र की उन्नति अगर होगी तो गांव खेत खलियान से होगा गुजरेगी, तो हम युवाओं को भी वो करना पड़ेगा। नशेखोरी तय और जो खर्चे हैं, फिजूल खर्चे हैं, उनको आपको त्यागना पड़ेगा। और वही सोच कि अपने खेत की तरफ को भी ध्यान लगा के अपने खेत के प्रति भी सचेत रहें, हर तरीके की फसलें हैं उस पर भी ध्यान जो है नौजवान दे।
तो ये थे, तो हमारे साथ थे युवा किसान नेता Gaurav Tikait, जिनकी अगुवाई में आज ये युवा संवाद कार्यक्रम sisauli में आयोजित किया गया। इस युवा संवाद कार्यक्रम के जरिए जहां युवाओं के मुद्दों को आवाज़ दी गई, वहीं भविष्य में संगठन में युवाओं की और महिलाओं की भूमिका और बढ़ाने और उन्हें सक्रियता के साथ संगठन में लाने की कोशिश को भी एक तरह से उस पर विचार मंथन हुआ और आगे के बारे में पूरी रूपरेखा तैयार हुई।